हेलो एवरीवन, इस वीडियो में बात कर लेते हैं paisalo digital limited की। क्विकली एनालिसिस देख लेते हैं। चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो यहाँ पे आप देख रहे हो कि स्टॉक में बड़ा फॉल नजर आते हुए देखने को मिला है आज, और सपोर्ट भी तोड़े हैं स्टॉक ने। काफ़ी बड़ा फॉल था, ऑलमोस्ट ट्वेंटी परसेंट का ड्रॉप डाउन मोमेंटम हैगा। क्यों है पहले वो समझ लेते हैं, बाकी फिर लेवल्स बताऊंगा आपको। यहाँ पर आप न्यूज़ देखें तो India's Paisalo digital falls on report of regulatory inquiry into lending practices. अब जो लोकल मीडिया है reported Delhi high court order regulatory investigation into a corporation lending practices. तो इनकी लेंडिंग प्रैक्टिसेस का तो आपको पता ही है कि सिनेरियो आजकल एनबीएफसी का ऐसा चल रहा है कि कहीं ना कहीं मेजॉरिटी ऑफ द एनबीएफसी जो कंपनीज हैं सारी ही ऑन द वर्ज ऑफ थोड़े थोड़े करेक्शन पे हैंगे। जितने भी stocks हैं वो भी करेक्शन पे आते हुए नजर आ रहे हैं, क्योंकि जब से पेटीएम का सिनेरियो हुआ है आरबीआई की नज़र में बहुत से एनबीएफसी की ऐसी कंपनियां हैं जहां पे अभी भी केवीआई के केवाईसी के नॉर्म्स फॉलो नहीं कर रहे हैं, लेंडिंग प्रैक्टिसेस में इशूज़ हैं। इसी वजह से आप देखें काफ़ी stocks में ये सडन फॉल बनते हुए नजर आ रहे हैं, अपन को देखने को मिल रहे हैं। यहाँ पे सेम आज paisalo digital को भी देखते हुए मिला है, क्योंकि यहाँ पे आप देखें तो स्टॉक में जो आज सबसे ज़्यादा सेलिंग शुरू हुई है 176 के अराउंड से। साइकोलॉजिकल लेवल जो कि होता है 175 वो सस्टेन नहीं हुआ और फिर यहाँ से बड़ा फॉल बनता ही चला गया। क्लोज हुआ stock 139, almost it's it's a lower circuit कहीं ना कहीं। और कल क्या होगा वो भी नहीं कहा जा सकता, क्योंकि सडनली एकदम से एक बड़ा मूव आना नीचे की दिशा में, तो क्या कहा जा सकता है, ये कुछ नहीं कहा जा सकता कि किस लेवल तक स्टॉक फॉल करेगा। तो बाय टुमारो अगर फर्दर falling रहती है तो 135 के लेवल अपन को देखने को मिल सकते हैं। उसके बाद अगर फॉल बनता है तो अपन को 129 से 125 के लेवल देखने को मिल सकते हैं। ये मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि जिस हिसाब से स्टॉक में फॉल आया है, क्योंकि स्टॉक यहाँ पे आप देखें तो चैनल में चल रहा था, ये ऊपर की फॉर्मेशन नीचे आता था, एक्यूमुलेट होता था, ऊपर रिटर्न बुक होते थे, फिर एक्यूमुलेट होता था, फिर रिटर्न बुक होते थे। हायर हाइज की फॉर्मेशन सही चल रही थी। यहाँ पे आज देखें तो हायर हाइज की वो फॉर्मेशन बिगड़ गई, एक बड़ा प्लंज आया। साथ ही साथ अगर आप इस लेवल से फिर भी लगा लें तो भी आपको क्लियर हो जाएगा कि असल में ये मोमेंटम बनते हुए क्यों आया। यहाँ पे अगर आप देखें तो कल भी फॉल आया था, यहाँ पॉइंट जीरो सिक्स से स्टॉक में थोड़ा सा रिवर्सल देखने को मिला। आज भी टेस्टिंग हुई पॉइंट जीरो सिक्स, सस्टेन नहीं हुआ, एक बड़ा फॉल बनते हुए नजर आया क्योंकि न्यूज़ ड्रिवन था स्टॉक में, इसी वजह से ये नीचे की दिशा पकड़ ली स्टॉक ने पूरी। अब जब भी न्यूज़ ड्रिवन स्टॉक होते हैं तो ना तो उनमें प्राइस एक्शन काम करेगा, ना इंडिकेटर काम करेगा, उनमें कोई काम नहीं करता है। उनको अगर फॉल करना है या बढ़ना है वो बढ़ते हैं अकॉर्डिंगली। न्यूज़ ड्रिवन वाले दिन सारी चीज़ें ऐसी चलती हैं। तो क्या कल भी फॉल होगा? कल भी फॉल हो सकता है। अगर फर्दर falling ये रहती है तो आपको 125 के लेवल तक स्टॉक फॉल होते हुए दिखेगा और वहाँ पर ही बड़ा सपोर्ट है, क्योंकि 8% नीचे अगर आप देखें तो वो एक साइकोलॉजिकल लेवल है 125 का, इसीलिए और अगर रिवर्सल आता है यहाँ से तो क्या होगा? अगर यहाँ से रिवर्सल आ जाता है, स्टॉक सपोर्ट लेने की कोशिश करता है तो अपना सपोर्ट बनेगा यहाँ 142, सॉरी ऊपर की दिशा में जो रेजिस्टेंस रहेगी 142 होगी। 142 के बाद next resistance will be at 145, further resistance अपनी होगी यहाँ पे 150, क्योंकि अब ये साइकोलॉजिकल लेवल है और ऊपर की दिशा में अब जहाँ पे बड़े सेलर्स दिखेंगे वो दिख सकते हैं। ऊपर अगर स्टॉक जाता है तो 150 के अराउंड, तो ऊपर अगर 6-7% चलता है तो 150 रहेगा और अगर फॉल करता है तो नीचे 125। दोनों साइकोलॉजिकल लेवल के बीच में स्टॉक फंसा हुआ है फिलहाल के लिए। बात कर लें स्टॉक में, आप देखें तो स्प्लिट भी होने वाला है आने वाले कुछ दिनों में। यहाँ पे ट्वेंटी मार्च का स्प्लिटेंस दिखा रहे हैं यहाँ पे और two is to one stock split भी होने वाला है, वो तब की तब देखी जाएगी। बट फिलहाल अगर स्टॉक फर्दर फॉलिंग दिखा रहा है तो फिर उसके लिए आपको तैयार रहना होगा, क्योंकि डेली टीएफ तो वीक वीक हो ही गया है। अगर वीकली टीएफ भी वीक होता है स्टॉक का तो फिर एक बड़ा करेक्शन बनते हुए नजर आएगा यहाँ पर भी, क्योंकि इस लेवल से अगर आप स्टॉक को पकड़ें ट्वेंटी फोर्थ जैन से, तो स्टॉक ने ऑलमोस्ट हंड्रेड परसेंट के रिटर्न निकाल दिए डेट टू इन थर्टी सेवन डेज। तो अब ये अपने करेक्शन फॉर्मेशन में आएगा डेफिनेटली, और इतना बड़ा अगर फॉल बनता है तो फिर एक करेक्शन का मोड भी धीरे धीरे आएगा। साथ ही साथ आप देखें ये न्यूज़ ड्रिवन था, तो न्यूज़ ड्रिवन के साथ ये नहीं कह रहा हूँ कि कल फॉल बन सकता है, कल मे भी इसमें एक बड़ी हैविंग बाइंग भी आ जाए, और बाइंग भी आती है तो कहा नहीं जा सकता वो कहाँ तक लेके जाएगी, बिकॉज न्यूज़ के stocks में कुछ भी हो सकता है, वो पूरे न्यूज़ ड्रिवन रहते हैं, ऑपरेटर ड्रिवन रहते हैं, वो यहाँ पे अपन को देखने को मिला है। तो होपफुली यहाँ सारी चीज़ें मैंने क्लियर कर दी हैं। नीचे वाले लेवल्स ये अपने एज अ सपोर्ट रहेंगे और ऊपर के सारे रेजिस्टेंस। तो वीडियो यहीं तक रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। This is me Shubham Yadav signing off.